चलिए क्वेश्चन नंबर वन का आंसर करिए तो। निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है वो असत्य है? इनमें से कोई एक गलत है, चार विकल्प हैं। देखिए बड़ालाचा दर्रा जो है हिमाचल प्रदेश में स्थित है। दूसरा स्टेटमेंट है जेलेपला दर्रा अरुणाचल प्रदेश में स्थित है और यंगयाप दर्रा अरुणाचल प्रदेश में स्थित है और तुजू दर्रा का संबंध जो है वो मणिपुर राज्य से है। तो देखिए तुजू दर्रा मणिपुर का करेक्ट है, यंगयाप दर्रा अरुणाचल प्रदेश का है, जेलेपला पता होगा आपको सिक्किम का है, बड़ालाचा हिमाचल प्रदेश का है, तो भी गलत है। तो देखिए जेलेपला दर्रा जो है वो सिक्किम का, बहुत पूछते हैं इसको। क्वेश्चन नंबर टू पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करें तो स्टेटमेंट है यहाँ पर बताने के इनमें से कौन सा करेक्ट है। भारत का मानक समय इलाहाबाद के निकट मिर्जापुर से गुजरने वाली साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर को माना गया है। साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर पाँच राज्यों जो हैं उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश से होकर गुजरती है। करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट, सी है इसका आंसर। तो पढ़ लीजिएगा एक बार उसको। क्वेश्चन नंबर थ्री पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक कथन जो है वो असत्य है यहाँ पर। अर्कियन क्रम की चट्टानें ग्रेनाइट और नीस से निर्मित प्राचीनतम संरचना है। अर्कियन क्रम की चट्टानों में जीवाश्म पाए जाते हैं। हिमालय पर्वतीय क्षेत्र की जड़ों में अर्कियन संरचना मिलती है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं ज्योग्राफी के अंदर, बहुत पूछते हैं इनको। अर्कियन क्रम की चट्टानों में जीवाश्म पाए जाते हैं, ये वाला स्टेटमेंट जो है ये गलत है, ये करेक्ट है, ये करेक्ट है। तो क्या हो जाएगा तीसरे का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। तो देखिए अर्कियन क्रम की जो चट्टानें हैं उसमें जीवाश्म नहीं पाए जाते, जीवाश्म जो है इसमें अर्कियन में नहीं पाए जाते। अर्कियन क्रम की चट्टानें धात्विक और अधात्विक खनिज संसाधनों के भंडार की दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण संरचना है, परंतु गहराई में नीचे की परतों में चले जाने के कारण आर्थिक दृष्टि से इनका दोहन कठिन है। क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करें तो स्टेटमेंट है यहाँ पर बताना कि इनमें से कौन सा करेक्ट होगा। अर्कियन संरचना में भौतिक एवं रासायनिक परिवर्तन और अपरदन के द्वारा प्राप्त अवसादों के निक्षेपण से धारवाड़ संरचना का विकास हुआ है। धारवाड़ चट्टानें जीवाश्म रहित कायांतरित अवसादी चट्टानें हैं। धारवाड़ चट्टानें जीवाश्म रहित हैं और कायांतरित अवसादी चट्टानें हैं। दोनों के दोनों स्टेटमेंट करेक्ट हैं। सी है इसका आंसर। अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर फाइव पर। निम्नलिखित कथनों पर विचार करें तो स्टेटमेंट है यहाँ पर बताना कि इनमें से कौन सा करेक्ट होगा। भारत में धारवाड़ क्रम की चट्टानें हिमालय की लद्दाख में, जास्कर में, गढ़वाल और कुमाऊं श्रेणी में भी पाई जाती हैं। धारवाड़ क्रम की चट्टानों में धात्विक खनिजों का अभाव रहता है। देखिए धारवाड़ क्रम की चट्टानों में धात्विक खनिज का अभाव नहीं है बल्कि प्रचुर मात्रा में है। तो इसका उत्तर केवल एक हो जाएगा, दो नहीं होगा। तो धारवाड़ संरचना का सर्वाधिक विकास कर्नाटक के धारवाड़ क्षेत्र में हुआ है। इसके अतिरिक्त यह अरावली पर्वत अरावली पर्वत क्षेत्र, छोटा नागपुर पठार क्षेत्र और मेघालय के शिलोंग रेंज में पाई जाती है। हिमालय की लद्दाख, जास्कर, गढ़वाल व कुमाऊं श्रेणी में भी धारवाड़ क्रम की चट्टानें पाई जाती हैं। अगला स्टेटमेंट है, धारवाड़ क्रम की चट्टानें धात्विक खनिजों के लिए प्रसिद्ध हैं। इनमें लोह अयस्क, मैग्नीज, सोना, चांदी, डोलोमाइट, अभ्रक, तांबा आदि पाए जाते हैं।
क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करें तो स्टेटमेंट है यहाँ पर बताना कि इनमें से कौन सा करेक्ट होगा। धारवाड़ चट्टानों की अपेक्षा कुडप्पा चट्टानें आर्थिक दृष्टि से कम महत्वपूर्ण है और कुडप्पा क्रम की चट्टानें बलुआ पत्थर, चूना पत्थर, एस्बेस्टस और संगमरमर की चट्टानों के लिए प्रसिद्ध हैं। कौन सा वाला करेक्ट है इसमें? दोनों के दोनों करेक्ट हैं, तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी। तो देखिए धारवाड़ और अर्कियन संरचना में अपरदन और भौतिक रासायनिक परिवर्तन से प्राप्त अवसादों के निक्षेपण के द्वारा कुडप्पा संरचना का विकास हुआ है। इसमें चूना पत्थर का जो है वो सर्वाधिक भंडार है। किसमें? धारवाड़ में। चलिए आ जाइए क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए। गोंडवाना संरचना का संबंध दामोदर, महानदी, गोदावरी, सोन और नर्मदा नदी बेसिन से है। कोयले के लिए गोंडवाना क्रम की चट्टानें प्रसिद्ध हैं। देखिए तो पता ही होगा आपको, कोयले के लिए गोंडवाना क्रम की चट्टानें प्रसिद्ध हैं, तो सी है इसका आंसर। तो गोंडवाना क्रम की चट्टानें जीवाश्म युक्त अवसादी चट्टानें कोयले के भंडार के लिए की दृष्टि से प्रसिद्ध हैं और गोंडवाना संरचना का संबंध दामोदर, महानदी, गोदावरी, सोन और नर्मदा नदी बेसिन से है। इसलिए प्रायद्वीपीय पठार का पूर्वी क्षेत्र कोयला भंडार की दृष्टि से सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण क्षेत्र है। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। इस प्रश्न को पूछा थंबनेल पर, निम्नलिखित में से कौन सी चट्टान क्रम भारत में सबसे नवीनतम है? कुडप्पा, विंध्य, धारवाड़ या गोंडवाना में सबसे नवीनतम चट्टान कौन सी है? तो गोंडवाना है। कौन सी है? गोंडवाना लैंड। तो उपरोक्त में से गोंडवाना क्रम की चट्टानें सबसे नवीनतम है और इनमें कोयले के भंडार हैं। किसके? कोयले के। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। दो स्टेटमेंट है यहाँ पर, इनमें से कौन सा करेक्ट है बताना आपको। मायोसीन काल में लघु हिमालय की उत्पत्ति हुई और प्लायोसीन काल में शिवालिक हिमालय की उत्पत्ति हुई, जो हिमालय की नवीनतम पर्वत श्रृंखलाओं में से एक है। कौन सा करेक्ट है इसमें? देखिए दोनों के दोनों करेक्ट हैं, सी है इसका उत्तर। पढ़ लीजिएगा दो बार उसको। क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए। नाइन डिग्री चैनल निम्नलिखित में से किसे अलग करता है? ये इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। नाइन डिग्री चैनल किसे अलग करता है? एक बहुत पूछते हैं टेन डिग्री चैनल, वो सबको पता होगा, अंडमान और निकोबार को अलग करता है, और नाइन डिग्री चैनल मिनिकॉय और लक्षद्वीप को अलग करता है। तो देखिए नाइन डिग्री चैनल में मिनिकॉय व लक्षद्वीप को पृथक करता है। नाइन डिग्री चैनल मिनिकॉय व लक्षद्वीप को पृथक करता है। मालदीव में मिनिकॉय को एट डिग्री चैनल पृथक करता है और टेन डिग्री चैनल किसको पृथक करता है? अंडमान और निकोबार द्वीप को। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, पुदुचेरी का क्षेत्र निम्नलिखित में से किन राज्यों में विभाजित है? यह भी इंपॉर्टेंट है प्रश्न। तो पुदुचेरी का क्षेत्र विभाजित है किसमें? तमिलनाडु, केरल और आंध्र प्रदेश में। किसमें है? आ, इस तरह से, इस तरफ से पीछे से यहाँ से आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और केरल में। कर्नाटक तो यहाँ तक चला जाता, वहाँ तक नहीं गया। तो पुदुचेरी का क्षेत्र तमिलनाडु, केरल, आंध्र प्रदेश राज्यों में विभाजित है। पुदुचेरी उन्नीस सौ चौवन में फ्रांस के अधीन था। पुदुचेरी जिला और कारिकल जिला तमिलनाडु में स्थित है और माहे जो है वो केरल में स्थित है और यनम आंध्र प्रदेश में स्थित है। तो तीन में है ना ये। क्वेश्चन नंबर बारह पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। दो स्टेटमेंट है, बताना कि इनमें से कौन सा करेक्ट होगा। लघु हिमालय की ढाल पर छोटे छोटे घास के मैदान पाए जाते हैं जिन्हें कश्मीर में मर्ग कहा जाता है, जैसे सोनमर्ग, गुलमर्ग आदि। उत्तराखंड में इन घास के मैदानों को बुग्याल या पयार कहा जाता है।
उत्तराखंड में इन मैदानों को बुग्याल या पयार कहा जाता है। करेक्ट हैं दोनों के दोनों स्टेटमेंट यहाँ पर ये। तो देखिए, लघु हिमालय को मध्य हिमालय भी कहा जाता है। इसका विस्तार जो है वो बृहद हिमालय के दक्षिण में है। ये तीनों पर चर्चा हो चुकी है। सबसे ऊपर बृहद हिमालय, बीच में मध्य हिमालय, सबसे नीचे शिवालिक श्रेणियाँ। और इनके एक एक दो दो तीन तीन नाम है। देखिए, लघु हिमालय के ढाल पर छोटे छोटे घास के मैदान पाए जाते हैं, जिन्हें कश्मीर में मर्ग कहते हैं, जैसे सोनमर्ग, गुलमर्ग आदि। और उत्तराखंड में इन घास के मैदानों को बुग्याल या पयार कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, बरेल पर्वत श्रेणी इनमें से किस राज्य में स्थित नहीं है? बरेल पर्वत श्रेणी इनमें से किस राज्य में स्थित नहीं है? असम में है, मणिपुर में है, नागालैंड में है, लेकिन त्रिपुरा में नहीं है। तो बरेल पर्वत श्रेणी जो है त्रिपुरा में स्थित नहीं है। बरेल पर्वत श्रेणी असम, मणिपुर और नागालैंड में है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, निम्नलिखित में से कौन सी पहाड़ी अरुणाचल प्रदेश और म्यांमार की सीमा बनाती है? कौन सी पहाड़ी है जो अरुणाचल प्रदेश और म्यांमार की सीमा बनाती है? पटकाई बुम। कौन सी है? पटकाई बुम। तो पटकाई बुम जो है वो अरुणाचल प्रदेश और म्यांमार की सीमा बनाती है, इसको याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करें तो स्टेटमेंट यहाँ पर बताना कि कौन सा करेक्ट होगा। सांगला घाटी हिमाचल प्रदेश में स्थित है और मालना घाटी हिमाचल प्रदेश में छोटा यूनान के लिए प्रसिद्ध है। सांगला घाटी हिमाचल प्रदेश में स्थित है और मालना घाटी हिमाचल प्रदेश में छोटा यूनान के रूप में प्रसिद्ध है। ये दोनों के दोनों स्टेटमेंट करेक्ट हैं, इसका उत्तर है ऑप्शन नंबर सी। तो देखिए, सांगला घाटी हिमाचल प्रदेश में स्थित है, इसे वास्पा घाटी के नाम से भी जाना जाता है और मालना घाटी हिमाचल प्रदेश में स्थित है। मालना घाटी हिमाचल प्रदेश में छोटा यूनान के रूप में प्रसिद्ध है। तो तीव्र गति से ये पंद्रह प्रश्नों का अच्छे से रिविज़न।